हलो फ्रिंट्स आज किस वीडियो में आप सभी के लिए ऐसे से जिड़ी वर्तिक्रिका 2023 चो इसकी लेटिस्ट वेकेंसी की जो अपडेट है अपको इस वीडियो के मादे में से बताएंगे क्योंकि एक बड़ी वेकेंसी जो है गौर्णन के वर्तिक्रिक्रा में फोर्म अप्लाइ करके सेंट्रल गौर्णन में सरकारी नोकरी प्राप कर सकते है अब वी वर्तिक्रा आप देख सकते हो SSCJD वेकेंसी 2300 इसके लिए ये ओफिसल नोडिफिकेशन जारीव है आपके आवे दिन कब स्टार्ट होंगे लास्ट इट क्या है Schedule of Computer Best आपकी एक्जाम कब होगी वो जानकर आपको यहां बताएगी है तो आपकी ज्यू एक्जाम है वो February 2024 में होगी February 2024 में होगी इसके बाद वर्ण्स यहां आपको payment details बताई है कि आपको pay scale क्या मिलेगा तो 18,000 लेकि 56,000 रुपे यहांनि कि level 3 है तो level 3 आपका होता है 21,700 से लेकि 79,000 रुपे यह आपका level 3 है तो इस आदार पर आपको इसमें वेतर मिल जाएगा इससे के सब फिर आपको इसमें बताएगा total of number vacancies BSF से कितने vacancies मिल रही है CSF से कितने vacancies मिल रही है total 24,000 vacancies BSF से मिल रही है 7,887 vacancies है 22,000 vacancies है तो यह vacancy wise आपको इसमें बताएगी है तो इसमें post जो है BSF से आपको मिल रही है और CSF और CRPF यह दो जो आपको इसमें vacancies है forces है वहां से यह vacancies सबसे ज़्यदा आपको मिल रही है इसके साथ friends फिर आपको इसमें बताएगे है NIC vacancies कौन अपलाई कर सकता है भाद का कोई भी नागरिक इस recruitment के लिए अपलाई कर सकता है भाद का कोई भी नागरिक इसमें फिर आपको बताएगी as limit as की जो गणना की जा रही है वो एक अगस्त से की जा रही है CST, CST को छूट मिल रही है तो यहां 5 साल की छूट मिल जाएगी तो इसमें ठरा से लेके आपको बताएगी है 5 साल की प्लस और कर देना और इसके बाद OBC के लिए 3 वर्स की चूट एक सर्विसमें के लिए 3 वर्स की नजदीक एक्जम सेंटर है जब आफ ओन-लाइन फॉर्म तो आप की एक्जम सेंटर है तो आपको यह वेकेंसी डीटेल्स की जो प्लिक्स होगी वह आपको देनी होगी आपको सलेबस बताया गया तो नोर्मली सलेबस जो पिछली साल था वही आप में सेंब इसमें ज्यादा आपको changing की आपको मिलेंगे तो आपको करना क्या syllabus को अच्छे से syllabus की जो अच्छे से त्यारी करनी है आपको सबसे पहले इस recruitment की जो तीन-चार साल की जो back paper है वो आपको देखने होंगे ठीक है उसी आदार पर आपको इसमें त्यारी करनी है इसमें मायनस मार्किंग होगी आपकी तो आपकह आपको आपको बतायें हुआ और इसके बाद आपको math में, हिंदे में कौन कौन से topic आपको cover करने होंगे, वो जानकर आपको यहां बताएगी है, इसके बाद आपकी कितनी दोड होगी और वो जानकर आपको यहां बताएगी है, तो आपकी वो ही 5 km की दोड होगी 24 मिनट में, और इसके बाद आपको इसमें 157 cm है और इसके बाद जो अभ्यारती नियमन केटिगरियों से विलॉंग करते हैं उन अभ्यारतियों के लेक्सी चूट मिल जाएगी